Hello and welcome students, welcome to our EVS session and today is our day 1 or part 1 of our EVS lesson. So students, today we are going to start our new chapter, chapter number 5, water for every household, जो मतलब पानी, जो household, जो household मतलब घर के लिए हम कैसे पानी यूज करते हैं, कैसे स्टोर करते हैं, वो भी हम इस lesson में देखेंगे. So can you tell, can you recall, मतलब याद कर सकते हैं students, what are the different purpose for which we need water, हमें जो day to day life में क्यों पानी लगता है, हम वाटर की नीड क्यों रखते हैं, पहले भी lessons में बोला है मैंने students क्यों लगता है, हम जो पानी यूज करते हैं, वो बात के लिए यूज करते हैं, हमारे घर पर जो utensils होते हैं, बरतन दोने के लिए यूज होते हैं, बहुत सारे चीजों के लिए हम पानी का यूज करते हैं, So, can you tell me students, the picture below shows some containers used for storing water at home, यहाँ पर जो picture बता है students यह सारे, यह सारे क्या आप शो कर रहे हैं, यह container है, यह बरतन है, जिसमें हम घर पर पानी स्टोर करते हैं, घर पर, घर के यूज के लिए इन सारे बरतन में पानी स्टोर करते हैं, अब देखते हैं, one by one, which of these have come into use more recently, तो अभी फिलाल हम क्या यूज करते हैं, वो देखते हैं, तो देखो, one by one देखते हैं, यह क्या है स्टोर्ण्स, यह है मटका, क्या है मटका है, जिसमें एक टैप लगा हुआ है, उपर लीड है और ग्लास है, बराबर, यह भी एक टैप का मटका ही है, लेकिन यह बड़ा है होता है, और यह छोटा होता है, जिसे हम easily उठा सकते हैं, then this is a barrel, barrel मतलब देखो, अगर कई पर function होता है, जहाँ पर ज्यादा तरह करते हैं, ज्यादा पानी की नीड होती है, तो उस functions में हमें इस तरह के barrel दिखाई देते हैं, या फिर कई hospital, कई office में जाओ, तो ऐसे barrels, लोगों के लिए drinking water store करते हैं, इस barrels में, now this is a water tank, यह क्या है tank है यह जो tank है students, यह ऐसा tank है, इसमें हम drinking water store कर सकते हैं, then next है यह, यह जो utensils है, यह पुराने जमाने में, जो अगर आपके घर पर grand parents होगे, तो grand parents को पूछो है, parents को पूछो कि यह जो मतका है, यह पुराने जमाने में water store करने के लिए use होता था, इसे मराठी में हंडा जो होता ह है, वो बोलते हैं, then this is also one type of use, यह भी एक क्या है, जिसे हम, जो है, इसमें भी हम water store करते हैं, जिसे हम एक तो drinking के लिए use कर सकते हैं, फिर हम जो खाना बनाते है, cooking के लिए use करते हैं, तो इसमें वो water store कर सकते हैं, तो question क्या है इस्टोन समारा, which of these have come into use more recently, तो हम recently, मतलए का यूज करते हैं, ये वाला यूज करते हैं, और ये वाला हम ज्यादा से ज्यादा यूज करते हैं, पीने के पानी के लिए, what materials are used to make these different containers, ये जो सारे कंटेनर से, ये किस से बने हैं, ये जो है, ये क्ले से बना है, स्टोन से न, मिट्टी से जो मनता है, मिट्टी का घड़ बोलते हैं, ये इस से बना है, ये plastic का दिख रहा है हमें, ये steel का दिख रहा है, और ये तामबा जो बोलते हैं ब्रा, तो उसका ये बना है, ये plastic से बना है, ये भी plastic से बना है, what are the advantages of having a lid and a tap on the container? अब देखो, ये जो बरतन है, इसमें आपको tap दिख रहा है, लीड दिख रह तो क्या advantages है container को अगर lead और जो null है, tap है, वो है, देखो students आप अगर drinking water उसमें store करें, suppose मटके में drinking water store करें, तो वो हमेशा lead के साथ cover होना चाहिए, अगर ये open होगा तो इसमें जो microorganisms present होते हैं air में, you know very well about what is microorganism, तो वो microorganisms क्या हो जाएंगे, इस पानी के अंदर चले जाएंगे, और फिर ये जो पानी अगर हम drink करेंगे, उससे हम बिमार पड़ेंगे, तो हमेशा जो पानी होता है, वो lead, जो पानी का container होता है, जिसमें हम पानी store करते हैं, वो हमेशा lead से ढखा हुआ चाहिए, और tap, tap क्यो होता है, अगर, suppose हमें पानी होता है, तो हम क्या करते है, टैप खोलते हैं, उसमें पानी लेते हैं, गलास में पानी लेते हैं, पानी लेते हैं, लेकिन हमारे हाथों में बहुत सरे microorganisms होते हैं जो हमारी लिए harmful हते हैं तो वही microorganism Realty में पानी के अंदर जाते हैं और फिर वही क्या करते हैं हमारे पेट में जाते हैं फिर भीमार पड़ते हैं तो इसीकी वज़े से हमारा यह advantages है अगर मटके को लीड ये फिट आप रहा तो हम कम बिमार पढ़ेंगे जो हमारा water होता है drinking water होता है वो ज़्यादा से ज़्यादा safe रहता है इन दोनों चीजों से Now here, so much math was so ये सारे pictures का explanation और ये सारे questions का answer एक बार आपको अच्छे से read करना है textbook open करके Now here, we need water for all the time हमारा daily, रोज, दिन भर में हमें बहुत सारे पानी की जरुरत होती है We have to store water in the house so that we can get it when we need it हम क्या करते हैं? We have to store water हमें पानी स्टोर करके रखना पड़ता है घर में क्यों? क्योंकि हमें कभी भी उसकी जरुरत पड़ती है हर टाइम हमें पानी की जरुरत पड़ती है इसलिए हम क्या करते है? घर में पानी स्टोर करते है Earlier, brass and copper pots as well as earthen pots were used to store water Earlier, मतलब पहले क्या होता था? Brass और copper के जो pots होते थे? या फिर earthen pots मतलब ये वाले earthen pots जो होते ये यूज होते थे पानी स्टोर करने के लिए Ask your parents or grandparents for the names by which these different pots are known आपके parents से आफिर grand parents से पूछो students कि इनका जो है क्या नेम है? देखो, खास कर ये वाले बरतन का और ये वाले बरतन का क्या नेम है और फिर ये वाले बरतन का ये तीनों स्टोरेज जो store करते हैं इन बरतन के क्या नेम से वो आपके parents से आफिर grand parents से पूछना है People also build tanks in their houses to store water तो people, अभी recently क्या होता है स्टोरेंस? ज़ादा पानी लगता है तो people क्या करते है? Tanks build करते हैं उनके house में पानी store करने के लिए Now as a steel or plastic is also used to make different containers for soaring water अभी फिलाल तो क्या होता है? अभी के दिनों में steel or plastic भी use होता है पानी store करने के लिए हमने उपर ही देखा कौन से कौन से प्लास्टिक के containers होते है Now here our topic next is care for our next topic is care for drinking water जो हम पानी पीते हैं उसकी कैसे care करने है? To ensure good hygiene, hygiene का मतलब साफ सुत्रा पना क्या hygiene का मतलब साफ सुत्रा जो होता है? To ensure good hygiene, we must have safe drinking water अगर हमें hygiene maintain कर मतलब अगर हमें खुद को साफ सुत्रा रहना है तो सबसी first thing क्या है? जो drinking water है उसे safe रखना भी जरूरी है ऐसे नहीं कि हमने drinking water store तो कर लिया लेकिन उसको खुला छोड़ दो फिर उसे drink करो मतलब कुछ नहीं होगा? No, तो उसको भी हमें safe रखना चाहिए जो हम drinking water store करते हैं उसे If we consume contaminated water, it can cause diseases अगर हम contaminated water consume करते हैं, so it can cause diseases That is why we take special care of the water, we store for drinking and cooking इसी की वज़े से जो हम पानी पीते हैं और जो cooking के लियूज होता है उसे हमें safe रखना चाहिए We keep the drinking water containers cover, देखो students, अब जो हमारे questions थे, उसके भी answers यहाँ पर हमें मिल रहे है We keep the drinking water containers cover, जो drinking water होता है, उसे हम cover रखते हैं, लीड, देखो, यहाँ पर एक मटका दिख रहा है उस पर क्या है, लीड रखी हुई है, यहाँ पर भी एक मटका है, उस पर भी लीड रखी हुई है So, देखते हैं, this prevent dust and other rubbish from entering the water यह किस से बचाता है, यह लीड बाहर, जो microorganism present होते है, dust होती है, जो पानी store किया होता है, उसके अंदर जाने से, यह लीड जो है, बचाती है If we dip our hands in the water to take it out, the dirt on our hands can enter the water देखो, मैंने पहले explain किया, अगर आप water, अगर आप आपके hand को water के अंदर dip करते हो, तो वो water जो होता है, जो hand में लगी, जो हाथ में लगी हुई dirt होती है, गंदगी होती है, वही dust particles उस पानी के अंदर चले जाते So, we can use a deeper to take the water and we replace the lid at once, देखो, deeper, deeper मतलब यह दिख रहा है न, response आपको इसे हम deeper बोलते, एक तरह का utensils होता है, जिसे हम क्या करते है, पानी के अंद, पानी में उसे dip करते है, उससे पानी निकाल कर, सिरी ग्लास में pour करते है और वापस यह होने के अबाद, यह जो lead है वापस उस पर ढग देते, तो इसकी वज़े से क्या होता है, जो हमारा hand है, वो directly पानी के contact में नहीं आता है, पानी के अंदर नहीं जाता है तो यह hand से, यह hand बाहर ही रहता है, और जो यह clean utensils होता है, वो आपको पानी के अंदर dip करना आता है, और ग्लास में पानी pour करना होता है और एक बाद पानी निकालने के बाद, यह lead वापस उस पर cover करनी होती है but the best method of taking water is it to have a tap on the country, यह method भी ओके, लेकिन सबसे safest method कोंची है students, water, drinking water का जो भी storage है, मटका उसे tap होना यह सबसे safest method होती है this way it costs easier to take water, इससे water लेना easy होता है, tap चालू करो, पानी लो ग्लास में tap, बन करो so it also prevents contamination, contamination मतलब बचाना, यह क्या करता है, prevents करता है contamination से when the water in a container is finished, we wash the container well before refilling it अगर मटके का पानी खतम हो रहा है, तो हमें उसमें तुरल पानी नहीं भरना है उस मटके को वापस क्या करना है, अच्छी तरह से clean water से साफ करना है और उसे refill करना है refill करना मतलब वापस भरना है पानी से, if we take such care drinking water remains clean अगर आप यह सारी जो care लोगे drinking water की, तो वो हमारे पीने के लिए safe होगा देखो students, आपके घर में पानी आता है, तो आपके जो ममा होती है, वो क्या करती है? उस मतके को साफ सुत्रा करती है और वापस से पानी भरती है उसमें, तो अगर यह सारे चीजों की आप care लोगे, है ना, मतके को अगर tap होगा, अगर tap में से आप पानी ले रहे हो, या फिर जो भी आपका dip करने का जो instrument से आपर बता है, इस मेथर से पानी ले रहे होती है, य जो हमारे drinking का water है उसे हम safe रख रहे है, इसकी यह वजा है students कि हम जितना safe water drink करेंगे उतने हम कम बिमार पढ़ेंगे, so this is the, यह कुछ methods है जिसके हम water safe रख सकते हमारा drinking water है वो safe रख सकते, so students today we are going to end of a session here, in next session we will meet with our new topic, till then thanks students